जय हिंद साथियों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने समझा था कि हमारा एसईओ होता क्या है और अभी हम इस वीडियो में समझेंगे कि जो हमारा on page optimization और off page optimization और टेक्निक ऑफ एसईओ क्या होती हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे on page optimization की कि on page optimization क्या होता है। तो इसको हम देखेंगे तो ये लिखा हुआ है कि it include all activities which can be executed on web page themselves for SEO, ठीक है। तो जो भी हम, हमने अपना वेब पेज बनाया है उस पर हम क्या करते हैं, सारी एक्टिविटीज़ को खुद से कर सकते हैं, ठीक है। तो खुद से हम ए, अपना एसईओ कर सकते हैं जो भी हमने अपना वेब पेज बनाया है, जिससे कि हमारी वेबसाइट हाई रैंक करने लगे, ठीक है। उसके बाद बात करें तो इम्पैक्ट पैरामीटर्स की, on page, on page optimization impact parameters की, तो इसको देखेंगे। तो सबसे पहले इसमें क्या-क्या होता है कि जो हमारा on page optimization क्या-क्या कर सकते हैं हम on page optimization में। तो सबसे पहले हम search indexing and website navigation कर सकते हैं, जिससे कि हम उसको एडिट कर सकते हैं कि जो हमारा, अ, सर्च इंडेक्सिंग को एडिट कर सकते हैं, वेबसाइट नेविगेशन को एडिट कर सकते हैं। उसके बाद हम H T M L optimization कर सकते हैं, इमेज ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, वेब पेज टैग मैनेजमेंट, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारा वेब पेज है, जो भी हमने अपनी वेबसाइट बनाई है, उसके टैग को हम मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। ज-, हम अब उस, उसमें बहुत सारे टैग लगा सकते हैं जिससे कि हमारी वेबसाइट हाई रैंक करने लगे। तो ये हो गया हमारा web page tag management. Third क्या है, quality content and keyword inclusion, ठीक है। Quality content and keyword inclusion, हम कीवर्ड्स को चेंज कर सकते हैं और क्वालिटी कंटेंट को ही उसमें रख सकते हैं, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि हम, हमने क्या किया होता है कि जो कंटेंट होता है वही, वही हमारी जो है वेबसाइट को हाई रैंक करने में मदद करता है। तो इसमें क्या है कि quality content and keyword inclusion कर सकते हैं हम। उसके बाद क्या है, कंटेंट डिस्कवरी एंड लिंकेज, ठीक है। तो बहुत सारे लिंक, लिंक्स को और कंटेंट डिस्कवरी को उसमें हम ऐड कर सकते हैं। Usability and user experience impact, ठीक है। जैसे कि हमारी इसमें क्या होता है कि जो हमारा यूज़र हमारी वेबसाइट पे आ रहा है और जो उसका एक्सपीरियंस है वो भी बहुत इम्पैक्ट डालता है हमारी वेबसाइट को हाई रैंक करने के लिए, ठीक है। उसके बाद थर्ड क्या है कि these are parameters that typically can be control by coding on the page, ठीक है। तो इसमें क्या है कि हम जो भी इसमें हमने on page optimization impact parameters किए हैं, तो इसमें क्या है कि हम इन, इनको कंट्रोल कर सकते हैं। बेसिकली क्या है कि on page optimization का मतलब होता है कंट्रोल, ठीक है, कि हम अपने जो भी हम पैरामीटर्स कर रहे हैं, जो भी H T M L optimize कर रहे हैं, इमेज ऑप्टिमाइज़ कर रहे हैं, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करें off page optimization की, तो इसमें देखेंगे it cover activities that can take outside web, outside web Which can not be control, ठीक है। तो इसको हम क्या कर सकते हैं कि कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, थ्रू वेब ऑप्टिमाइजेशन इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं और हमें क्या करना होता है, आउटसाइड वेब पेजेस के माध्यम से off type off page optimization करना होता है। तो इसमें क्या है कि सो off page optimization में हम क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं उनको देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि आप देख सकते हैं कि लिंक बिल्डिंग कर सकते हैं, जो भी हमारी वेबसाइट का लिंक होता है, लाइक, लाइक हमने कोई नाम दे दिया जैसे कि ओके, ओके डॉट कॉम, तो ओके डॉट कॉम हमारा क्या हो जाएगा, एक लिंक हो जाएगा। तो जैसे ही कोई ये लिंक डालेगा, उस, इस लिंक को जैसे ही कोई इस गूगल सर्च पे डालेगा वैसे ही हमारी वेबसाइट आ जाएगी। तो इसमें हम क्या करते हैं कि off page optimization में लिंक बिल्डिंग कर सकते हैं, हम सोशल रेपुटेशन कर सकते हैं कि जो हमारी वे-, वेबसाइट है उसका सोशल समाज में क्या रेपुटेशंस है। उसके बाद वेबसाइट अथॉरिटी एंड ट्रस्ट, जो हमारी वेबसाइट पे लोगों का क्या ट्रस्ट है इसको हम चेक कर सकते हैं। उसके बाद है पर्सनलाइजेशन एंड लोकलाइजेशन, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो हमारी पर्सनल वेबसाइट है उसके बारे में हम देख सकते हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं कि टेक्निक ऑफ एसईओ, ठीक है। तो इस, उसके, उससे पहले हम बात करेंगे black hat and white hat and grey hat की, ठीक है। तो ब्लैक हैट हमारा क्या होता है, वाइट हैट क्या होता है, ग्रे हैट क्या होता है, ये तीनों चीज़ें जो है हमारी हैं ऑफ on page optimization में यूज़ होती हैं, off page ऑप्टिमाइजेशन में यूज़ होती हैं। ये एक टेक्निक होती है। तो इसके बाद हम देखेंगे टेक्निक्स को। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारा है ब्लॉग राइटिंग करते हैं, टेक्निक, टेक्निक ऑफ एसईओ में ब्लॉग राइटिंग करते हैं सबसे पहले हम। उसके बाद क्या करते हैं, unique content in our website, जो हमारी वेबसाइट है उस पर जो कंटेंट है वो हो हमारा वो काफ़ी यूनिक होना चाहिए, सबसे डिफरेंट होना चाहिए। आपके वेबसाइट पे क्यों लोग आएंगे, इसीलिए आएंगे ना क्योंकि वो थोड़ा सा अलग होगा और लोगों से। तो ब्लॉग की हम पहले ब्लॉग राइटिंग करें, उसके बाद यूनिक कंटेंट हमारी वेबसाइट पे होना चाहिए। Analytics integration to track all web performance, ठीक है, हमारे पास एनालिटिक इंटीग्रेशन होना चाहिए जिससे हम पता कर सकें कि जो हमारी वेब है उसकी परफॉर्मेंस कैसी हो रही है, हाई परफॉर्म हो रही है, लो परफॉर्म हो रही है, मीडियम परफॉर्म हो रही है। उसके बाद है बल्क ईमेलिंग, ठीक है, तो इसमें हम ईमेल, ईमेलिंग करते हैं। उसके बाद है राइट कीवर्ड, जो हम कीवर्ड्स उसमें फिल कर रहे हैं वो हमारे कीवर्ड्स राइट होने चाहिए जिससे हमारी वेबसाइट हाई रैंक करे। उसके बाद है ब-, बकलिंकिंग, ठीक है, बकलिंकिंग इसमें क्या है कि off page optimization, backlinking क्या होती है, एक ऑफ, off page optimization होती है। आज की इस वीडियो में तो हमने समझा कि off page optimization और on page optimization क्या होता है, टेक्निक ऑफ एसईओ क्या होती है। तो off page optimization सिंपली जिसको हम कंट्रोल ना कर सकें, which can not be controlled, और on page optimization होती है कि can be control by coding.